नमस्ते, Jnry Kitchen में आपका स्वागत है और आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक ऐसी रेसिपी जिसे आप इन गर्मियों में कभी भी लंच और डिनर में बना के खा सकते हैं जब आपका मन खाना खाने का ना हो। और ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी, चटपटा, क्रंची और मसालेदार है। तो इसको आप स्टार्टर के तौर पे काम में ले सकते हैं या आप इसको साइड डिश के तौर पे भी काम में ले सकते हैं। आप इसको एक बार बनाएंगे तो आप बार बार इसको बना के खाना पसंद करेंगे। तो चलिए बनाते हैं Stuffed Cucumber Salad। इसके लिए हमको इस तरीके के हरे खीरे चाहिएंगे जो एकदम ताज़ा होने चाहिए और कच्चे होने चाहिए, पके हुए खीरे ना लें। और इसको अच्छे से धो के पोंछ ले सूखे कपड़े से और उसके बाद में इसको कट करना है। इस तरीके से इसको हमको कट करना है, नीचे से थोड़ा सा हिस्सा छोड़ते हुए। तो मैं आपको कट करके बताती हूँ कि इसको कैसे कट करना है। ये एक मैंने ये कट करके रखा था। तो सबसे पहले हमको दोनों तरफ से जिसके साइड का भाग है वो हटाना है और उसके बाद में एक पीस कट करके हमको टेस्ट करना है कि खीरा कड़वा तो नहीं है। और उसी के बाद उसको काम में ले और इस तरीके से पीछे से थोड़ा सा हिस्से को छोड़ते हुए कट लगाना है। ये पहला कट और उसके बाद में ये दूसरा कट। नीचे तक नहीं ले जाना है क्योंकि हम इसमें स्टफिंग करेंगे इस तरीके से, जैसे हम बैंगन को भरने के लिए काटते हैं या कैप्सिकम को। ये देखिए, पहले दोनों तरफ से साइड हिस्से निकाल ले, उसके बाद में जितने भी खीरे आप काम में ले रहे हैं सबको टेस्ट करके देखें पहले और उसी के बाद काम में ले। तो हमने सारे खीरे इस तरीके से कट कर लिए, नीचे से थोड़ा सा हिस्सा छोड़ते हुए ऊपर से कट लगाने हैं। चारों ही खीरों को कट कर लिया है हमने। अब हम एक ऑयल तैयार करेंगे जो हम खीरे के ऊपर लगाएंगे। तो हम ले रहे हैं टू टेबल स्पून के लगभग ऑलिव ऑयल, उसमें डाल रहे हैं हाफ टी स्पून के लगभग रेड चिली और हाफ टी स्पून के लगभग सॉल्ट। उनको अच्छे से मिला लेंगे और ये ऑयल लगाएंगे हम खीरों के ऊपर, जिससे जब हम इसकी बाइट ले तो ऊपर भी बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। और दूसरा ये कि जो खीरों के ऊपर एक अच्छी सी शाइनिंग हो जाएगी, जिससे हम सर्व करेंगे तो बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो एक एक करके खीरे पे अच्छे से लगा ले। हाथों की मदद से लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से लगेगा सब पूरे खीरे पे, क्योंकि हम खीरों को छिलके के साथ में यूज़ ले रहे हैं तो इससे लगाने से थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाएगा बाहर से भी, और अंदर तो हम स्टफिंग करेंगे उसका टेस्ट होगा ही। बहुत ही चटपटा और टेस्टी और मसालेदार।
तो सब खीरे पर लग गया है ऑयल। ये देखिए, अब इसको हम साइड में रखते हैं और इसकी स्टफिंग की तैयारी करते हैं। ये देखिए कितने ग्रीन लग रहे हैं Cucumber और कितनी अच्छी शाइनिंग लग रही है ऊपर। तो हम इसकी स्टफिंग के लिए ले रहे हैं ऑनियन, ये red chilli, carrot, purple cabbage, green onion और ये मैंगो। मैंने यहाँ ग्रीन मैंगो लिया है, आप इसकी जगह कैरी भी ले सकते हैं और कोई भी वेजिटेबल जो आप स्किप करना चाहे कर सकते हैं, उसकी जगह कोई दूसरी सब्ज़ी ऐड करना चाहे तो आप कर सकते हैं। तो हमने सारी सब्जियों को अच्छे से धो लिया है, पोंछ लिया है। अब सबसे पहले हम कैरेट को कट कर रहे हैं। तो कैरेट को हमने छील लिया है और इस तरीके से थोड़ा तिरछा कट करेंगे ताकि हमको थोड़ी लेंथ मिल सके। तो पहले पतले पतले स्लाइस कट कर लें, उसके बाद में जैसे कंफर्टेबल हो आप सिंगल डबल इस तरीके से रख के नाइफ़ की मदद से पतले पतले पीसेस में कट करना है। आप चाहे तो बारीक भी कट कर सकते हैं, आप चाहे तो इस तरीके से भी कट कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। लेकिन इस तरीके से जब हम डालते हैं इसके अंदर स्टफिंग तो जो बाहर थोड़ा सा लेयर आती है और जो क्रंच आते हैं इनके लच्छे के, वो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हम पर्पल कैबेज को भी काट लेंगे इसी तरीके से और अब हम रेड चिली को भी इस तरीके से कट कर लेंगे। तो तिरछा काटने से इसको जो लंबाई मिलती है उससे हमको काटना बहुत ईजी रहता है। तो जब भी आपको सब्जियाँ लेंथ में चाहिए हो तो आप इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा रख के कट करें। अब हम ऑनियन को भी कट कर लेंगे। तो ऑनियन का छिलका हटा दिया है हमने और इसको भी इस तरीके से पतला पतले हिस्से में कट कर लेंगे। अब हम मैंगो का जो ग्रीन वाला हिस्सा है वो ले रहे हैं काम में। इसको भी हमने अच्छे से वॉश कर लिया था ऊपर से, और इसको भी थोड़ा सा तिरछा रख के हम कट करेंगे। तो पहले हम इसके पतले पतले स्लाइस कट कर लेंगे और उसके बाद में हम उसके स्लाइस से तीन से चार पीसेस निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से कट किए। अब हम इनको थोड़ा और बारीक कट करेंगे इस तरीके से, ताकि सारी सब्जियाँ एक जैसी लगे साइज में। इसे खाने में तो टेस्ट लगता ही है, दिखने में भी बहुत ही सुंदर लगती है। अब हम हरे प्याज को भी कट कर लेंगे और ये हिस्सा निकाल देंगे। और हरा प्याज भी इसी तरीके से कट कर लेंगे। तो बहुत ही कलरफुल लगती है। तो देखिए कितनी कलरफुल लग रही है सब्जियाँ सारी, सारे कलर आ गए इसमें, ऑरेंज, ग्रीन, येलो। अब हम इसमें जो हमारा ऑयल बच गया था, जो हमने बनाया था खीरे पे लगाने के लिए, वो जो बच गया था वो हम इस पर डाल देंगे।
अब डाल रहे हैं वन टेबल स्पून के लगभग रेड चिली पाउडर, क्योंकि ये बहुत स्पाइसी होता है, बहुत चटपटा होता है, तो इसमें रेड चिली ज़्यादा डलती है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। और भी वन टीस्पून के लगभग सॉल्ट, वन टीस्पून के लगभग red chilli flakes, two teaspoon के लगभग ग्रीन चटनी, जिसको हमने मिंट, कोरिएंडर और ग्रीन चिली से बनाई है, और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डाल देंगे यानी काला नमक, और टू टेबल स्पून के लगभग ग्रीन कोरिएंडर यानी हरा धनिया, और टू टेबल स्पून के लगभग मिंट यानी पुदीना, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और ये हाफ लेमन जूस यानी आधा नींबू का रस, इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे सारे ही फ्लेवर आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम एक एक खीरा लेके उसके अंदर स्टफिंग करेंगे इस तरीके से। तो ध्यान से आपको इस तरीके से अच्छे से हल्के हाथों से इसको हैंडल करते हुए स्टफिंग करनी है, नहीं तो ये खुल सकता है पूरा खीरा और टूट भी सकता है। और इसी तरीके से सभी खीरों को तैयार कर लेंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। तो जब भी आपको इसे खाने का मन हो उसी टाइम फ्रेश बनाएं, पहले से बना के ना रखें। इस सैलेड में फुल ऑफ फाइबर है जो आपको बहुत देर तक फुल रखता है, आपको प्यास नहीं लगने देता, और जो आपको बाहर चटपटा चाट खाने की क्रेविंग होती है उसको भी शांत करता है। तो ये सैलेड आप कब बना रहे हैं और आप इसे ज़रूर बना के खाइए गर्मियों में, आपको बहुत पसंद आएगा, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। तो Jnry Kitchen की ये Stuffed Cucumber Salad की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप इसे कब बना रहे हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।